हलो दोस्तों इस वीडियो में लाया हूँ एक ऐसा पैनी स्टॉक जो अगर आपको मिले तो जरूर आड़ कीजिए अपने पोर्फोलियो में करेंट प्रैस जो है वो है 4.87 फेस वैली दस रुपया है एड़ इसका जो मार्केट कैप है काफी कम 12 लुक इसका मार्केट कैप है वो क्यू है वो भी मिं बताऊंगा इस कंपणी का नाम है है सोभागया मकेंटाइल और सबसे बेस्ट पार्ट इस company का यह है कि जो इसका sales figure है यहाँ पे आप देख सकते है 2019 तक बहुत ही कम ना के बराबर था लेकिन March 2020 से काफी अच्छा है growth देखने को मिला है profit भी यहाँ पे increase हुआ है तो अगर आपको यह counter मिले तो जरूर एड कीजिए इस counter में problem यह है कि volume बहुत कम है तो कोई trade नहीं करा जिसके पास यह shares है वो बेच नहीं रहा है total जो share capital है वो सिर्फ 24 लाग है face value 10 रुपया है यानि कि सिर्फ 2.4 lakh shares है market में इसलिए कोई trading नहीं हो रही है बहुत कम लोगों के पास यह share होगा तो अगर यह counter आपको मिले तो जरूर add कीजिए कभी भी अगर मौका मिलता है तो add जरूर कीजिए इस counter को यहाँ पे अगर आप देखेंगे promoter holding 34.51% है और public के पास 65.49% है sales काफी अच्छा improve हो रहा है यहाँ पे so एक turnaround story हो सकती है इस counter में तो अगर आपको मिले तो जरूर add कीजिए so भाग्या mercantile जिस तरीके से इसका business grow हो रहा है इसका share price काफी जाधा होना चाहिए क्योंकि share capital काफी कम है बट कोई trade नहीं कर रहा है यह दूसरा LCD investment जैसा stock है जिसमें volume बहुत कम है so trading नहीं हो रही है यहाँ पे अगर आप देखेंगे volume one 29 नवेंबर को भी volume one 38 नवेंबर को volume one यानि कि एक एक share की बिकरी हो रही है और जब तक यह trade नहीं होता है तब तक stock price उपर नहीं जाता है लास्ट जो trade हुआ था वो हुआ था 26 अपरिल यहाँ पे भी आप देख सकते है volume सिर्फ one है so यह counter अगर आपको कभी मिल जाए लेने में आ जाए अगर आप volume trade हो रहा है तो जरूर एड किजिए इस counter को काफी अच्छा multi bagger return दे सकता है आने वाले समय में business grow हो रहा है बट share capital काफी कम है इसलिए यह stock available नहीं है market में बट आपको मिले तो जरूर आड किजिए सबाग्या मरकंदाइ thank you for watching this video please do subscribe for regular updates